सब्सक्राइब टू मन की साधना एंड हिट द बैल आइकन फोर मोर अप्डेट्स फ्रेंड्स मैं आपके लिए न्यू पैटर्न की ड्रेस लेकर रही हूँ यह देखिए कितनी सुन्दर है कितनी अच्छी है इसको आपना बैक साइड से भी पहना सकते हैं इसको बैल्ट को पीछे की साइड भी लगा सकते हैं किसी टाइम में अपने बच्चों की फ्रॉक बनाई थी तो मैं ऐसे ही पहना थी अगर आप चाहें तो बैल्ट को पीछे की साइड लगा कर भी पहना सकती हैं फ्रेंड्स मैं कि ये फ्रोग कैसी बनी ये फ्रोग एक से डेड़ साल के बेवी के आराम से आएगी फ्रेंट्स अगर आपका बेवी पतला दुबला है तो हो सकता है दो साल तक भी आ जाए बहुत ही प्यारी है चलिए फ्रेंट्स शुरू करते है फ्रेंट्स मैंने जो वीडियो अपलोड की है उसमें मैंने थोड़ा सा घीर की डिजाइन डाली हुई है वो मैं आपको बता देती हूं कहां तक डाली है ये देखिए ये मैंने एक ये फ्लावर बनाया है और छे डबल क्रोशिया फिर फ्लावर इसके बाद में जो सेकंड वाला राउंड आया है न वो डबल क्रोशिय फिर चार चेन ये चार चेन है फिर सिंगल क्रोशिया से इसमें जोइंट कर दिया है फिर चार चेन फिर यहां पर डबल क्रोशिया ये डबल क्रोशिया आया है फिर इसके बाद में छे डबल क्रोशिया है उसके बाद में फिर यहां पर चार चेन फिर सिंगल क्रोशिया से यह double crochet बनाए यहां तक मैंने वीडियो अप्लोड कर दिये इसके बाद की वीडियो अब मैं अप्लोड करूंगी आप उसे देखिएगा जरो देखे फ्रेंट्स अब मैं last में हूँ अब यह flower बनाने के बाद में यहां पर 6 double crochet हमको बनानी है 6 chain में एक दो तीन चार पांच chain में बनानी है क्योंकि यह दो एक ही chain में तो एक दो तीन चार और एक यहां यह पांच फिर हमको फ्रापरी भी बनाना है तो flower हमारा यहां तो अब हम क्या करेंगे हमारी कुछ चेने कम पड़ रही है तो अब हमको यहां पर 6 chain बनानी है double crochet बनाने तो ह हम एक double crochet इसी में बना देंगे यह दिखिए एक दो तीन चार पांच छे चे होगा है क्योंकि हमने यह वाला भी एक ही chain में बनाया हुआ है अब क्या करेंगे अब यहां पर एक ही chain छोड़के flower बनाएंगे कि यह देखिए ऐसे दो यह तीन फ्रेंड्स आप न यह सबको एक साथ भी निकाल सकते हैं और एक chain लेगे ऐसे फिर दो chain लेंगे कि इसके साथ में फिर वही flower की पत्ती बनाएंगे दो यह तीन बार आमको निकालना और शारे एक साथ निकाल देए और एक chain बना लेगे ऐसे फिर दो चेन लेंगे एक एक ये दो फिर इसी स्पेस में जहां पर हमने ये लीप बनाई है तो एक ये दो और ये एक तीन इन सब को एक साथ निकाल दीजिए सब को एक साथ निकाल दीजिए या तीन और दो करके निकाल दीजिए जैसे चाहें वैसे कर सकते हैं अब हम क्या करेंगे यहां पर हमको ये एक दो तीन चार अभी हमें दो डबल क्रोशिया और बनानी है तो हम यहां पर के विल एक ही स्किप करेंगे तो एक डबल क्रोशिया इसमें आ जाएगा जैसे और एक इसमें आ जाएगा ऐसे अब इसकी तीसरी वाली चैन में एक दो तीन तीसरी वाली चेन में इसको स्लिपिस्टी से जोइन कर देंगे यह देखिए दो यह होगा यह बीच वाला हो गया अब क्या करेंगे अब फिर से हम यहाँ पर एक स्लिपिस्टीच बनाएंगे यह देखिए फिर तीन चार चेन बनाएंगे दो तीन चार फिर इसी स्पेस में फिर से हम एक डबल ग्रोशिया बनाएंगे ऐसे फिर इस वाली चेन में बनाएंगे दो एक यह तीन यह हमारा इदर से जोइंट हो जाएगा अब यहाँ पर हम चार चेन बनाएंगे एक दो तीन चार चार बनाने के बाद में हम इसकी बीच वाली जो लेप है इसमें हम इसको जोइंट कर देंगे ऐसी फिर चार चेन लेंगे और यहाँ पर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे यह दिखिए एक यहाँ बनाएंगे छे के उपर छे ही बढाने है हमको दो और यह बीच वाला तीन एक चेन फिर इसी स्पेस में फिर एक और यह दिखिए हैं फिर इस वाली चेन में यह देखिए चे के चे हो गए और हम फिर से चार चेन लेंगे जैसे हमने यहाँ पर जोइंट किया है ऐसी जोइंट करेंगे इसको एक दो तीन चार और यहाँ पर सिंगल कुरूशिया से इसको जोइंट कर देंगे ऐसे फिर चार चेन अब यहां पर हम डबल क्रोश्य बनाएंगे इस चेन में बनाएंगे अब यह बीच वाला बनाएंगे एक चेन लेंगे फिर उसी स्पेस में फिर से एक डबल क्रोश्य बनाएंगे फिर इस वाली चेन में डबल क्रोश्य फिर चार चेन जाए फेंट्स इसी तरीके से इसको हम पूरा करेंगे पूरे राइट ग्राउंड को जब हम यहाँ पर आते हैं फिर आपको दिखाते हैं देखिए अब हम लास्ट में हैं यहाँ से हमने छे डबल क्रोश्या वना लिए उसके बाद चार चेन मनाएं और सिंगल क्रोश्या से इस फ्लावर की पत्ति पर जोड़ दिया है इस छेडबल कुरोशिया करनी है हमको तो यह देखिए näm यह दो हो गए और यह दो यहने चार होगे और यह तीसरी वा डाइए में इसको हम सिलिपिस्टी से जोड़ देंगे यह देखिए चेक इचे हो गए अब यहाँ पर हम सिलिपिस्टी से इस जगए पर आ जाएंगे अब यहाँ पर फिर से हम चार चेन बनाएंगे चार चेन बनाने के बाद में एक दो तीन चार चार चेन बनाने के बाद में अब इसी स्पेस में हमको एक पर डबल क्रोश्य और बनाना है चार चेन बनाएंगे और इसी स्पेस में एक को डबल क्रोश्य और बनाएंगे यह देखिए अब इस वाली में डबल क्रोश्य और बनाएंगे अब हमको एक राउंड और फ्रेंट्स ऐसी करना है अब यहाँ पर फूलों वाला बनाना है दो छे के उपर छे ही बनाने अब यह चार हमारे बन गए दो इधर से बनेंगे तो यह छे हो जाएंगे अब इसके बाद में हमको यहाँ पर यह जो है जो हमने सिंगल क्रोश्य और बनाए था इसी के अंदर हमको फिर से फ्लावर बनाना है एक दो तीन या तो आप ऐसे भी निकाल सकते हैं इस तरीके से या फिर आप एक और दो चेन चेन इसी स्पेस में फिर दुबारा से हम फ्लावर बनाएंगे लिप बनाएंगे उसकी दो दो करके निकालेंगे यह देखिए ऐसे यह चार हो गए ऐसे भी आप निकाल सकते हैं एक साथ निकालिए फिर एक चेन बना दीजिए फिर दो चेन फिर उसी जगह पर जहां पर हम नहीं यह लिप बनेंगे दो एक यह बन गया दो निकालेंगे फिर दो निकालेंगे फिर से दो निकालेंगे चार हो गए अब चार हो को एक साथ निकाल देंगे और यह फिर यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाएंगे छे के छे डबल क्रोशिया हमको बनाने है यह एक और एक यह दो और यह बीच वाला तीन एक चेन फिर उसी जगह एक और डबल क्रोशिया चार एक यह पांच फिर ऋसी तरीके से फ्रेंड्स यह पूरा राउंड करेंगे और यहां पर डवल कुरोशः बना कर यहां थीसरी याली चेन में जॉइन कर देंगे और जो हमने यह यह वाली बनाई थी चारचार चेन लेगे उसको भी पूरा करके आपको भी दिखाते लिगा कि हिए दिखी JEFF आप पर वाली 4 चेन वाली और फ्लावर वाली वह मैंने कर लिये अब में लास्ट में हूं यह देखि मैंने चेन लेनी है और यह एक चेन हम यहां बनाएंगे डबल कुरोश्य दर इस और एक इस वाली में बनाएंगे और यह तीसरी वाली chain में इसको slip stitch से joint कर देंगे, यह देखिए, छे के छे होगा है, अब फिर इसको हम यहाँ पर slip stitch से आएंगे, ऐसे, अब friends हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम 4 chain मनाएंगे, चार chain मनाएंगे, और अब हम को यहाँ पर double crochet बढ़ाने हैं, increase करने हैं, तो कैसे करेंगे, देखिए, यह तो बीच वाला हो गया, यह बीच वाला हो गया, अब एक यहाँ पर बढ़ाएंगे, इसकी बिल्कुल side वाली में बढ़ाएंगे, ऐसे, यह किस में बढ़ाएंगे, और यह किस में बनाएंगे, यह देखिए, अब देखिए कि इतने, यह तो हमारा इधर का हो गया, तो यह चार हो गए, एक, दो, तीन, चार, अब बागी के, इसे मिलाकर, तीन इधर मराने, एक, दो, और एक यहाँ पर बनेगा, तीन, और इसमें जॉइंट कर देगे, तो यह चार हो जाएंगे, आठ हो जाएंगे, अब यहां पर हम फिर से फ्लावर बनाएंगे ऐसे हैं यह दो निकालेंगे फिर यह दो निकालेंगे इन चारों के एक साथ निकालेंगे एक चेन बनाएंगे फिर दो चेन और बनाएंगे एक और एक यह दो फिर से उसी होल में गरेंगे एक दो एक ये तीन ये ऐसे हैं फिर दो चेन मनाएंगे फिर से उसी होल में यहां पर फ्रेंड्स ये देखिए इस जगह पर एक दो तीन और ये सब को एक साथ निकाल देंगे एक चेल ले लेंगे देखिए फ्रेंड्स अब ये हमको ये यहां पर इंक्रीज करने है इस जगह पर तो कैसे करेंगे देखिए एक दो तीन और एक ये पीच में बनेगा चार डबल कुरूशिय हो गए अब एक चेन लेके ये बीच वाला बनाएंगे ये देखिए ये एक दो तीन चार ये हो गए अब एक इदर का बन गया दो तीन और एक ये चार ये दिखिए ये चार हो गए इस तरीके से आठ हो गए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ है अब फिर वही करेंगे यहां पर फिर प्लावर बनाएंगे एक दो तीन ऐसे सब को एक साथ निकाल लेंगे फिर दो चेनर लेंगे एक ये दो और इसी वहले वहाले करें है फिर से हमें यहां पर फ्रावर वनाना है एक अदो यह तिम दो दो करके हम को यह निकालने है कि इस गोल मेंसे जाएंगे जोंदो निकालते जाएंगे फिर डास्टでは बचेंगे 400 बंचनelly इस्तिग निकालएंगे इसके बाद फिर दो निकालेंगे और यह फिर दो निकालेंगे इस तरीके से चारो और बनाते जाएंगे आपके देखिए एक डबल क्रोश्या ये दो डबल क्रोशिया और ये तीन डबल क्रोशिया और ये चौथा इसमें बीच वाले में बनेगा ऐसे और एक चेन और फिर एक और बीच वाले में बनेगा ये देखिए ये देखिए चार हुए एक, दो, तीन, चार अब इधर का भी एक बन गया है दो, तीन, और एक चार ये देखिए अब हमको इनक्रीज करने है यानि हमको अब यहाँ पर बढ़ाने है केवल इन ही में बढ़ेंगे फ्रेंड्स इसी तरीके से पूर अराउंड करना है और मैंने ये चार-चार लाइन करने के बाद में बढ़ाया है एक, दो, तीन, चार चार लाइन करने के बाद में ये इनक्रीज किये है, यह देखिए ऐसा ही मैं चार लाइन करूंगी उसके बाद में फिर दो, तो बढ़ाऊंगी, आठ के दस हो जाएंगे फिर अगर और length करनी है तो फिर चार के बाद फिर मैं 10 हो जाएंगे यह आपर 8 है 10 हो जाएंगे फिर 12 हो जाएंगे फिर 14 हो जाएंगे अगर आप जितनी length करना चाहेंगे उतने आप यहाँ पर increase करते जाएए यह जगह पर और length बढ़ाते जाएए देखिए friends अब मैं आपको यह फ्रॉक पूरी करके दिखाऊंगी देखिए friends मैंने इसकी यह घेर पूरा कर लिया यह देखिए यह देखिए और यह मैं आपको बता दूँ यह यहां बाद मैंने कितने flower बनाए है यह देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, दस flower बनाए है इसमें बीस लाइने होई है और यह friends मैंने यहां पर यह चार लाइन एक, दो, तीन, चार, चार लाइन तो मैंने यह तीन, तीन की की है, तीन, तीन मतलब छे डबल कुरूशिया एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, एक, दो, तीन, चार, पांच, यह मैंने चार लाइने छे की की है उसके बाद मैं मैंने फिर यह चार-चार की लाइने की है मतलब 8-8 की फिर उसके बाद में मैंने 10-10 की की हैं दो लाइन 10 की की हैं फिर दो लाइन 12 की की हैं फिर दो लाइन 14 की की हैं फिर दो लाइन मैंने 16 की की हैं फिर उसके बाद मैंने 16 ही रखे हैं ये फ्रेंट्स ये मैंने यहाँ पर 6 डबल क्रोशिया इसलिए बनाए अगर हम यहां से ही स्टार्ट ज्यादा से कर देंगे न तो हमारा गेर काफी चोड़ा हो जाएगा और मैंने यहां पर लास्ट में 16 इसलिए रखे हैं क्योंकि गेर मेरे को ज्यादा चोड़ा नहीं करना है बेबी के हिसाब से यह देखिए काफी चोड़ा आईए अगर आप चाहें अगर और बड़ी फ्रॉक बनाना चाहें तो आप 16 इस तरीके से बढ़ा सकते हैं और यह एक से देड़ साल तक के बेबी की है तो इसमें ज्यादा घेर शायद नहीं सही लगेगा अगर आपको अच्छा लगे तो आप और आगे बढ़ा सकते हैं अगर हम स्टार्टिंग ज्यादा से कर देंगे ना तो घेर हमारा काफी चौड़ा हो जाएगा क्योंकि यह बढ़ाते बढ़ाते ना यह पत्तियां जो है इतनी इतनी चौड़ी हो जाएगी फिर अगर आप चौड़ी चाहें तो आप यहां स्टार्टिंग से ही आठ से शुरू कर सकते हैं यह मैंने छे से शुरू किया है आप आठ से शुरू कर सकते हैं अगर आप छे से भी शुरू करें अगर आपको घिर जादा चाहिए तो आप यहां पर एक दो लाइन इसकी बनाईए एक चाहर बढ़ाने तो आप यहां इससे स्टार्ट कर दीजीगा और अगर और और चोड़ा चाहते हैं तो आप हैं से स्टार्ट कर दीजीगा 8 डबल ग्रोश्या आपनाकर यह देखिए फ्रेंट्स बहुत सुन्दर फ्रोग बनिया है और देखिए फ्रेंट्स यह मैंने एक बाजू भी कर लिया यह देखिए डिजाइनर बाजू है बहुत ही अच्छी शेप आई ऐसकी यह देखिए बहुत सुन्दर शेप आई है और यह बीच में फ्रावर आएग और आगे भी ऐसी है यह देखिए अब फ्रेंड्स हम बाजू बनाएंगे दूसरी वाली बाजू बनाएंगे फ्रेंड्स बाजू शुरू करने से पहले मैं मेजर करके आपको दिखा देती हूं यह कितनी इंच की बनी है और कितनी सेंटीमीटर की बनी है यह देखिए यहां से हम स्टार्ट करेंगे गर्दन से और यह यहां तक यह देखिए है 40 सेंटीमीटर और इंच में यह देखिए 15 15 हाफ साड़े पंद्रा काफी अच्छी है और यह देखिएगा यहां पर इसकी कमर का भी नाब बता देती हूं दस इंच है और 26 25 कमर है सेंटीमीटर और बाजू बाजू भी देख लेते हैं स्टार्ट करने से पहले यह देखिए यह 31 सेंटीमीटर बाजू है और इंच में है 12 इंच यह देखिए बिल्कुल परफेक्ट बनी है और यह परफेक्ट आएगी एक से देड़ साल के बेवी के अगर बेवी थोड़ा सा पतला है तो यह दो साल के बेवी के भी आराम से आएगी प्रेंड्स आप कमेंट्स जरूर करा करिए नहीं तो हमें पता कैसे लगएगा कि हमारा बताने का तरीका आपको समझ में आ रहा है या नहीं या मेरी ड्रेस हैं या जो भी मैं आइटम बनाती हूं आपको समझ में आ रहे हैं या पसंद आ रहे हैं या नहीं आप कमेंट जरू करिएगा राधे राधे